प्रिय विद्यार्थियों, मैं हूं डाॅ.वेद प्रकश यादव, सह आचार्य भूगोल विभाग, बाबू शोभाराम राजकीय कला महाविद्यालय अलवर। और मैं बी.ए.पार्ट फर्स्ट के विद्यार्थियों के लिए, जैसा कि इससे पहले भौतिक भूगोल और राजस्थान के भूगोल से संबंधित अनेक व्याख्यान दे चुका हूं, आज भी राजस्थान के भूगोल से संबंधित एक व्याख्यान लेकर आपके समक्ष उपस्थित हूं। इस ऑनलाइन व्याख्यान का जो टॉपिक है वह है राजस्थान में मिट्टी के कटाव की समस्या, मृदा अपरदन की समस्या। प्रिय विद्यार्थियों, पहले की वीडियो में हम इस बात पर चर्चा कर चुके हैं कि मिट्टी एक बहुमूल्य प्राकृतिक संसाधन है जिसका हमारे राज्य के आर्थिक विकास से गहरा संबंध है। न केवल हमारे राज्य के विकास से बल्कि किसी भी क्षेत्र में मिट्टी का आर्थिक विकास से गहरा संबंध होता है। इसका निर्माण हम जानते हैं भौतिक, रासायनिक, जैविक और सांस्कृतिक कारकों की क्रियाएं प्रतिक्रियाओं के फलस्वरूप होता है और यह क्रिया प्रतिक्रिया समय साध्य भी होती है, इसमें बहुत समय लगता है। वस्तुतः मिट्टी के निर्माण की यदि हम बात करें तो हजारों वर्षों की क्रिया प्रतिक्रिया के फलस्वरूप मिट्टी की रचना होती है। ये मिट्टी पहले मोटे कणों में, फिर बारीक कणों में, फिर और बारीक कणों में और फिर वनस्पति अंश इत्यादि से मिल करके वो उपजाऊ मिट्टी के रूप में आती है। ह्यूमस तत्व मिल जाता है, जीवांश जब उसमें मिल जाते हैं तब सही मायने में वो कृषि योग्य मिट्टी बनती है। अनेक वर्षों में जो मृतक जीव हैं, वनस्पति हैं, उनके अंश मिट्टी में ह्यूमस के रूप में घुल मिल जाते हैं और जो मूल शैल है उसका चूर्ण और ये ह्यूमस तत्व मिल करके एक उत्तम मिट्टी का निर्माण करते हैं। लेकिन दुर्भाग्य की बात यह है कि हमारे राजस्थान में इस मिट्टी के कटाव की बड़ी समस्या है। राजस्थान की मृदा की जो बड़ी समस्याएं हैं उनमें मिट्टी के अपरदन की समस्या मुख्य रूप से आती है। तो मृदा अपरदन की समस्या जो और अन्य जो समस्याएं हैं उन समस्याओं के ऊपर हम आज चर्चा करेंगे और यह भी देखेंगे कि मृदा का संरक्षण हम कैसे कर सकते हैं। तो आइए हम सबसे पहले मृदा के अपरदन की बात करते हैं। राजस्थान में मृदा के अपरदन की अगर हम बात करें तो मुख्यतः दो कारक हैं जो मृदा के अपरदन से जुड़े हुए हैं। पहला वायु है, अर्थात बहता हुआ पवन है, और दूसरा जल है जिसके द्वारा अपरदन की समस्या उत्पन्न होती है।
पहले हम बात करेंगे वायु अपरदन की, पवन अपरदन की। तो राज्य के पश्चिमी भाग में हम जानते हैं एक थार के मरुस्थल का विस्तार है, जो कि बहुत ही विशाल मरुस्थल है। राजस्थान के इकसठ प्रतिशत भूभाग पर यह फैला हुआ है। यहाँ वनस्पति का प्राय अभाव मिलता है और वनस्पति जो मिलती है वो कंटीली झाड़ियों के रूप में मुख्यतः होती है। यही कारण है कि यहाँ पर भेड़ पालन, बकरी पालन और ऊँट पालन होता है। और ये भेड़, बकरी और ऊँट यहाँ उन्मुक्त रूप से विचरण करते हैं। यहाँ रहने वाले जो चरवाहे हैं वो इनको झुंडों के रूप में लेकर के रेगिस्तान के ऊपर घूमते हैं और यही जो यहाँ कंटीली झाड़ियाँ हैं ये भेड़, बकरी और ऊँट के पेट पालने के लिए इनके चारे के रूप में ये इस्तेमाल करते हैं। तो ये जो उन्मुक्त रूप से विचरण करते हैं पशु, तो वहाँ की भूमि पर जो वनस्पति का आवरण है उसको वो लगातार चूँकि खाते हैं, इसके कारण से आवरण कम हो जाता है और इस क्षेत्र में वनस्पति का आवरण कम होने के कारण भी वर्षा बहुत कम होती है और अन्य कारण भी हैं जिनके कारण वर्षा कम होती है। जलवायु को जब हमने डिस्कस किया था राजस्थान के, तो हमने बताया था कि अरावली की जो दिशा है वह भी चूँकि बंगाल की खाड़ी से आने वाले मानसून को रोकती है और उधर जो इसका पश्चिमी भाग है वो वृष्टि छाया प्रदेश में आ जाता है और अरब सागरीय मानसून चूँकि बीच में कोई ऐसी पर्वतीय बाधा नहीं है, इसलिए सीधा बिना वर्षा किए राजस्थान के ऊपर से निकल जाता है, तो इस कारण से वहाँ पर वर्षा कम होती है और वर्षा बहुत कम होने के कारण ग्रीष्म ऋतु में तेज हवाएँ चलती हैं और तेज हवाएँ जब चलती हैं तो अपने साथ में यहाँ जो रेत है उसको अपनी दिशा में आगे बढ़ा ले जाती हैं। एक स्थान से दूसरे स्थान पर रेत का स्थानांतरण होता है और इससे मृदा का अपरदन लगातार होता रहता है। अनेक स्थानों पर नए नए टीले बन जाते हैं। लोग इस प्रदेश में जो रहते हैं उन्होंने इस क्षेत्र का भ्रमण किया है, उनका यह प्रतिदिन का अनुभव है कि ग्रीष्म ऋतु में रेत जो है वो पवन की दिशा में तेजी से आगे खिसकती रहती है। सड़कें और रेल की पटरियां तक आच्छादित हो जाती हैं रेल से, और रेल की जो है पटरियां और सड़कें उनको वापस साफ करने के लिए बड़ी मशक्कत करनी पड़ती है। वायुमंडल में रेत के कण बहुत अधिक छा जाते हैं, धूल भरी आंधियां आती हैं और ये सब जो क्रियाएं हैं ये मिट्टी के अपरदन से संबंध रखती हैं। यहाँ पवन का वेग ग्रीष्मकाल में बहुत तेज होता है। क्यों? क्योंकि यहाँ न्यून वायुदाब का क्षेत्र विकसित होता है और आसपास के क्षेत्रों में उच्च वायुदाब होता है, तो उस उच्च वायुदाब से न्यून वायुदाब की ओर तेजी से हवाएं चलती हैं और इस न्यून वायुदाब के क्षेत्र में तीव्र पवनों के चलने के कारण ये अपने साथ मिट्टी को उड़ा करके ले जाते हैं, जो राज्य के पूर्वी भागों की ओर भी जमा कर दी जाती है। इस प्रकार पश्चिमी यद्यपि अरावली ने एक बहुत बड़ी रुकावट पैदा की है, वरना तो राजस्थान का जो पूर्वी भाग है, वहाँ भी रेत का जमाव बहुत अधिक हो सकता था, लेकिन अरावली की बाधा के कारण ऐसा नहीं हो पाता है। तो इस प्रकार से पश्चिमी रेगिस्तान की जो मूल्यवान मिट्टी है, वो वहाँ से बार बार हट जाती है और मोटी रेत वहाँ बची रहती है, जो कृषि के लिए ज़्यादा उपयुक्त नहीं है। राष्ट्रीय आयोजना समिति ने बताया कि एक समय जहाँ दूध और घी की नदियाँ बहा करती थीं, वहाँ आज विश्व के सर्वाधिक उर्वर भूभाग के मध्य में सैकड़ों वर्ग किलोमीटर तक फैली हुई भूमि अतिशय पश्चारण के फलस्वरूप और अपने प्राकृतिक आवरणों से वंचित होकर के मरुस्थल के रूप में आ गई है। तो सबसे बड़ा कारण यहाँ मानते हैं वनस्पति की कमी का होना और वनस्पति की कमी में यहाँ पश्चारण को भी जिम्मेदार माना गया है। यद्यपि मैं इस बात से सहमत होने के बावजूद भी मैं कहूँगा कि आंशिक रूप से ही इसका रोल है, बल्कि जो जलवायु भी एक कारण है, जलवायु के कारण है, यहाँ की न्यून वर्षा होना ये एक बड़ा कारण है जो यहाँ वनस्पति को विकास होने में रुकावट पैदा करता है और साथ ही यहाँ जो पवन का जो अपरदन का जो प्रभाव है उसको बढ़ाता है। दूसरा यहाँ की मृदा अपन अपरदन का जो कारण है राजस्थान में, वो जल है, जल के द्वारा मृदा का अपरदन होता है। राजस्थान राज्य में यदि हम देखें तो वन क्षेत्र बहुत कम है, लगभग नौ प्रतिशत के आसपास ही राजस्थान के कुल क्षेत्रफल का वन क्षेत्र है और ये भी कुछ इलाकों तक सीमित है। वनों के अभाव में वर्षा ऋतु में तेज वर्षा होती है, धरातल की मिट्टियाँ कट जाती हैं और जल प्रवाह के साथ ये बह करके निकल जाती हैं। जब बाढ़ आती है तो बाढ़ आने पर तो भूमि का बहुत अधिक कटाव होता है, बहुत तेज़ी से कटाव होता है और जो उपजाऊ मिट्टी की ऊपरी परत है वो सीट इरोजन और जो अवनालिका अपरदन है उसके द्वारा वो बह करके निकल जाता है। राजस्थान के दक्षिणी और पूर्वी भागों में जल द्वारा अपरदन की समस्या बहुत बड़ी समस्या है, जबकि जो इसकी पवन द्वारा अपरदन की समस्या है ये राजस्थान के पश्चिमी भाग में अधिक पाई जाती है, क्योंकि ये जो दक्षिणी पूर्वी भाग है यहाँ जल अपरदन का कारण मुख्य ये है कि जैसे बनास है, चंबल है, बाणगंगा और उसकी सहायक नदियाँ यहाँ पर बहती हैं और तेज वर्षा होने पर इनमें बाढ़ें आ जाती हैं और बाढ़ के कारण से यहाँ अपरदन अधिक होता है। राज्य के उत्तर में यदि हम देखें तो घग्गर नदी में देखते हैं तो इसमें बाढ़ आती रहती है और इस नदी से भी मिट्टी का बहुत कटाव हो जाता है। तो ये राजस्थान में जल अपरदन और वायु अपरदन के द्वारा मृदा के कटाव की समस्या मुख्य है। इसके अलावा राजस्थान में मिट्टी की एक और समस्या हो गई है, लवणीय समस्या है, मिट्टी में लवणीयता है।
जहाँ इंदिरा गांधी नहर का क्षेत्र है, वहाँ पर सैम की समस्या आ गई है। मिट्टी नीचे से ऊपर पानी आ जाता है, क्योंकि लगातार नहरों से पानी का रिसाव होता रहता है और मिट्टी पानी से संतृप्त हो जाती है, लबालब भर जाती है, सैम की समस्या हो जाती है, दलदल होने लगती है और मिट्टू का, मिट्टी का जो उपजाऊपन है वो खत्म हो जाता है। तो ये राजस्थान की मिट्टी की समस्याएँ हैं। इन समस्याओं को रोकने के लिए, जैसे हम बात करें कि मृदा अपरदन को रोकने के लिए जो उपाय होने चाहिए, उन उपायों पर पहले हम चर्चा करते हैं। एक तो इसमें वृक्षारोपण का सघन अभियान सामाजिक तौर पर और सरकारी तौर पर चलाया जाना चाहिए और जो हमारा निर्धारित लक्ष्य है कि भारत में 33 प्रतिशत क्षेत्र पर वन होना चाहिए तो उस बात को हमें समझने की ज़रूरत है बहुत गहराई से। हमें अधिकाधिक भाग में जो हमारा न्यूनतम क्षेत्र 33 प्रतिशत है, वहाँ तक उसको ले जाने की आवश्यकता है वन क्षेत्र को, जिससे मृदा अपरदन रुकेगा, वायु अपरदन भी और जल अपरदन भी। राज्य में उन्मुक्त चराई पर भी रोक लगना आवश्यक है। भेड़, बकरियाँ, गायें, ऊँट इत्यादि जो यहाँ के पशुपालक नियमित रूप से अपने चारागाहों की तलाश में इधर से उधर घूमते हैं और अपने पशुओं को चराते हैं, उसका भी एक नियंत्रण होना चाहिए और इस तरह की वनस्पति विकसित होनी चाहिए कि हमारे इस पशुधन को भी चारा मिल जाए और उससे हमारी मृदा को भी नुकसान न हो। इंदिरा गांधी नहर है, चंबल घाटी परियोजना की नहरें हैं। इन नहरों के किनारे किनारे सघन वृक्षावली विकसित होनी चाहिए। इस प्रकार की जो समस्त वृक्षावली की बात है, वो नहरों के किनारे, सड़कों के किनारे, राष्ट्रीय जो राजमार्ग हैं उनके किनारे होनी चाहिए और उनको इस योजना से बनाना चाहिए कि जब सड़कों का विस्तार हो तब भी इन वृक्षों को काटना नहीं पड़े। बहुत हानि होती है जब नए मार्ग बनाते हैं या मार्गों का विस्तार करते हैं तो एक बहुत बड़ी मात्रा में प्राकृतिक वनस्पति और जो हमारी सामाजिक वनस्पति हमने लगाई है उसकी हानि होती है जो नहीं होनी चाहिए। बहते हुए जल की गति को कम करने की कोशिशें होनी चाहिए। यथासंभव मेड़बंदी आवश्यक रूप से हो जाए खेतों में और ये पानी अनावश्यक रूप से खेतों से बाहर नहीं जाए ताकि यहाँ की मिट्टी यहीं पर रह सके। इसी प्रकार से छोटे छोटे तालाब बनाए जाने की ज़रूरत है, एनिकट बनाए जाने की ज़रूरत है, जिससे जो वर्षा का फालतू जल है वो बह करके ज़्यादा दूर नहीं जाए और अगर जाए तो वो एनिकट से रुकावट होके जाए, उसके वेग में कमी आ जाए, ताकि ये अधिक वेग के कारण मृदा का अपरदन नहीं कर सके। ठीक इसी प्रकार से नदी नालों के ऊपर छोटे बाँध बनाए जाने की आवश्यकता है, वह भी उसी प्रकार से बाढ़ नियंत्रण का काम करेंगे।
मरुस्थलीय प्रदेशों में और अन्य क्षेत्रों में जहाँ जहाँ जगह उपलब्ध है, खेतों की मेड़ों पर सामाजिक जो भूमियाँ हैं, सरकारी भूमियाँ हैं, उनके ऊपर वृक्षों की पट्टियाँ विकसित करने की अति आवश्यकता है, जिसमें सरकार और समाज दोनों की भूमिका महत्वपूर्ण भूमिका है। इनमें से किसी की भूमिका को हम कम नहीं मान सकते। इसके अलावा जो सैम की समस्या है, उसके लिए नियोजित तरीके से उपाय करने की आवश्यकता है। लवणीय समस्या, क्षारीय समस्या, मिट्टी में अम्लता की समस्या, उसकी पीएच वैल्यू का उपयुक्त नहीं होना, ये तमाम जो बातें हैं, इनसे संबंधित वैज्ञानिक तरीके अपना करके इसमें सरकार का विशेष योगदान हो सकता है और यहाँ के कृषकों को समझाइश करके, इनको, इनका ज्ञानवर्धन करके, इनकी वर्कशॉप्स करवा करके, बैठकों के माध्यम से पंचायतों में और जो हमारे कृषि विभाग के कार्यालय हैं उनमें इनकी बैठकें आयोजित की जाएं, किसानों को समझाया जाए, किसानों को इसके लिए प्रेरित किया जाए, सरकारी प्रोत्साहन दिया जाए, ताकि वो इसके महत्व को समझ सकें और दिशा, इस दिशा में वो काम कर सकें। प्रायः हमारा किसान पेड़ नहीं लगाता आजकल और पेड़ों को काट हो रहा है। तो काटने की समस्या इसलिए है कि किसान का मानना यह है कि एक पेड़ से हमारी फसल का नुकसान होता है, जितने ज़्यादा पेड़ होंगे उतना ही हमारे फसल का नुकसान हो जाएगा और वो जो ताज़ा फसल है उसको उगाने में ज़्यादा रुचि रखता है बजाय पेड़ के। तो किसानों को समझाने की आवश्यकता है कि केवल कृषि की जो फसलें हैं उनका उत्पादन ही महत्वपूर्ण नहीं है, बल्कि एक पेड़ हमें अप्रत्यक्ष रूप से कितना फ़ायदा देता है। और फिर सरकार इस तरह के पेड़ भी लगवाने की कोशिश करे जो प्रत्यक्ष तौर पर भी किसान की आमदनी को बढ़ाने के उपाय, आमदनी को बढ़ाने में सहयोगी हो, तो किसान ज़्यादा रुचि लेगा। और मुझे लगता है कि सामाजिक स्तर पर भी इस बात को ज़्यादा, इसके महत्व को समझा जाएगा और किसान इन वृक्षों को फिर काटने की बजाय लगाने की बात ज़्यादा सोचेगा। तो ये हैं राजस्थान के मृदा से संबंधित समस्याएं और उनके समाधान के उपाय संभव तय। आप भी गांव से जुड़े हुए बहुत सारे बच्चे होंगे, आप स्वयं इस बात को देखिए जो हमने चर्चा की है मृदा की समस्या से संबंधित, क्या इसमें कोई और नई बात हो सकती है, इसके संरक्षण से संबंधित कोई नई बातें आपके दिमाग में भी आ सकती हैं, क्योंकि हमारी अपनी सीमाएं हैं, एक समय की सीमा है, इसलिए व्याख्यान में हम बहुत लंबी बातें नहीं कर सकते। तो आप स्वयं भी आपस में चर्चा कीजिए और मृदा के संरक्षण से संबंधित अन्य जो उपाय हो सकते हैं और जो अन्य व्यवहारिक उपाय जो गांव के लोग महसूस कर सकते हैं उनके ऊपर भी आप चर्चा कीजिए और वो हमसे भी शेयर कीजिए। आज के इस व्याख्यान।